नमस्कार, Khabar Himachal में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं पहुंच चुका हूं संसारपुर टेरेस के औद्योगिक क्षेत्र में। यहां पर आपको मैं बताना चाहता हूं कि जिस तरह से कल सरकार के द्वारा दिशा निर्देश दिए गए थे कि जिस तरह से तीन हज़ार पाँच सौ अठारह लोग जो हिमाचल के फंसे हुए हैं, उसमें डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा का ये संसारपुर टेरेस का भी एक एरिया है जहां पे व्यक्तियों को quarantine के लिए रखा गया था। और वहां पर जो सबसे बड़ी खुशखबरी की बात ये आई है कि हिमाचल सरकार ने जिस तरह से आज लॉकडाउन का इक्कीसवां दिन था और अच्छी खबर भी आई है कि जो जैसे फसल काटने वाले व्यक्ति हैं उनके प्रति जो उनको ढील दी गई है। और एक और अच्छी खबर ये है कि जिस तरह से लोग quarantine के लिए थे, चौदह दिन दिन के पूरे हो गए थे, उनके लिए एक और खुशखबरी की बात यह है कि जिस तरह से चौदह दिन पूरे होने के बाद उनका प्रॉपरली मेडी ट्रीटमेंट किया गया और मेडी ट्रीटमेंट करने के बाद आज यहाँ पर तहसीलदार, एएसआई, चौकी इंचार्ज संजीव कुमार और हेल्थ डिपार्टमेंट की यहाँ पर टीमें आई हैं और उन्होंने प्रॉपरली उनको चेकिंग करने के बाद देखा है कि प्रॉपरली यह बंदे जो भी इनकी घर में जो छः व्यक्ति बताए जा रहे हैं जो कि हिमाचल से डाडा सीबा की तरफ के बताए जा रहे हैं और पांच व्यक्ति हैं जो जम्मू जम्मू की तरफ से हैं, तो यानी कि टोटल ग्यारह व्यक्ति हैं जो यहाँ पर रखे हुए हैं और उनमें से छः व्यक्तियों को आज quarantine से छुट्टी मिल रही है और इसके बाद अब इनको घर पे जाने के बाद चौदह दिन के लिए होम quarantine करना पड़ेगा ताकि उसके बाद यह बिल्कुल तरह से अपना स्वस्थ रहें। और इनको हिदायतें भी दी गई हैं, जिस तरह से अपने घर पे जाते हैं तो इनके लिए अलग कमरा रहेगा और सोशल डिस्टेंस के बीच रखा जाएगा। तो पूरी सावधानी बरतने के बाद जब इनके घर में भी होम quarantine के चौदह दिन होते हैं तो इनको मेडिकल चेकअप भी करवाना पड़ेगा। तो मैं अभी यहाँ पर पहुँचा हूँ, आप देख सकते हैं कि संसारपुर टेरेस के यहाँ पर जो व्यक्ति हैं तो इनको आज छुट्टी के लिए होम quarantine के लिए रखा जा रहा है। तो एक बार मैं बताना चाहता हूँ कि आप इनकी तस्वीर दिखाएं, जो कि छः व्यक्ति हैं जिनको आज छुट्टी छुट्टी की जा रही है यहाँ से। बड़ी अच्छी बात है, हिमाचल सरकार की तरफ से एक अच्छी पहल है जिसके लिए आज संसारपुर टेरेस में जो छः व्यक्ति हैं अपने घरों के लिए जाएंगे। तो आइए इनसे पूछते हैं कि यहाँ पर जो व्यवस्था थी, जो सिस्टम था, उस तरह से चौदह दिन यहाँ पर बिताए हैं, किस तरह से इनके यहाँ पे चौदह दिन व्यतीत किए हैं, इसके प्रति मैं पूछ पूछना चाहता हूँ। हाँ जी सर, क्या नाम है आपका?
संजीव कुमार।
संजीव कुमार जी, आज जिस तरह से चौदह दिन हो चुके हैं आपके quarantine में रखा गया था आपको, तो यहाँ पे आप किस तरह से अब घर जा रहे हैं, आपके लिए भी खुशी की बात है, सरकार ने अच्छा कदम उठाया है। तो आप किस तरह से अब घर जो आपको इंस्ट्रक्शन बताई हैं कि आपने चौदह दिन के लिए होम quarantine में भी रहना है और यहाँ पे आप व्यवस्था से किस तरह से खुश थे? बिल्कुल।
हाँ जी, खुश थे, खाना पीना सब कुछ अच्छा, चाय पानी दो टाइम सही, तो इसीलिए हमको घर भेज रहे हैं तो घर भी हमने लग रहना है।
ठीक है।
हाँ जी।
तो यहाँ पे बताया जाता है कि खाना और योगा भी आपको करवाया जाता था।
योगा छः बजे से लेकर साढ़े छः बजे तक सात साढ़े सात बजे तक योगा होती थी उसके बाद चाय दो परोंठे ते चाय ते खाना बहुत अच्छा मिला। हाँ जी सर।
आइए इनसे जानना आ, आप कहाँ से हो?
डेरा से।
डेरा से हो?
हाँ जी।
तो आप किस तरह से आज जिस तरह से जिस तरह से सरकार ने आपको अब चौदह दिन के लिए होम क्वारंटाइन के लिए भी कहा है कि वहाँ से भी अपने घर वालों से भी दूरी बना के रखनी है तो आज आप थोड़ा सा हमें बताएँ कि जो आपने यहाँ पे चौदह दिन व्यतीत किए हैं किस तरह से रहे आपके
ठीक रहे सर।
खाने पीने की व्यवस्था बिल्कुल अच्छी रही।
सब ठीक थी।
आप आप भी आप आप, आप भी वहीं से ठीक है नाम बता दीजिए।
हाँ जी सर। सुनील कुमार।
ठीक है तो जिस तरह से आज आपको सभी को घर जाने के लिए कहा गया है तो आपके जो जहाँ पे चौदह दिन व्यतीत हुए हैं तो आप उनसे बिल्कुल संतुष्ट हैं?
संतुष्ट है सर बढ़िया।
ठीक है खाना
खाना पीना बिल्कुल बिल्कुल सही था सर। हाँ जी सर।
तो यह कितने छः छः व्यक्ति हैं जो आज होम quarantine के लिए इन्हें रखा जाएगा और पाँच जो यहाँ पर हैं पाँच व्यक्ति जो हैं वो उनको भी थोड़े दिन बाद जिस तरह से सरकार की इंस्ट्रक्शंस आती है तो उस तरह से उनको भी होम quarantine के लिए भेज दिया जाएगा। तो यह एक बड़ी अच्छी बात है कि सरकार द्वारा जो पहल चलाई गई है, जो व्यक्ति जैसे बॉर्डर पे quarantine पे फंसे हुए थे, उनकी सरकार और प्रशासन से मांग थी कि उनको किसी न किसी तरह से घर पे पहुंचाया जाए ताकि वह अपने परिवार के साथ मिल सकें। और जिस तरह से किसानों में लोग अब फसल काटने का समय है तो ये लोग घर पर जाकर फ़िलहाल तो चौदह दिन के लिए होम quarantine इन्हें जो करना पड़ेगा ताकि घर पर इन्हें अपने सदस्यों से दूरी बनानी होगी और घर से बाहर नहीं निकलना होगा ताकि जो यहाँ से निकल कर जाते हैं तो किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं आती है। जब सरकार की तरफ से एक बहुत बड़ी पहल है। तो आ, मैं कैमरामैन से कहूँगा एक बार हम इधर भी आते हैं तो यहाँ पर जो तहसीलदार आए हैं और स्कूल के प्रिंसिपल भी हैं, तहसीलदार जी भी मौजूद हैं और चौकी इंचार्ज से संजीव कुमार भी यहाँ पर मौजूद हैं। और जिस तरह से अभी जो इनकी तरफ से जो भी सिस्टम दिया जाएगा उसके अकॉर्डिंग इनको घर पे भेज दिया जाएगा। और एक बड़ी ही अच्छी पहल है सरकार की तरफ से। और एक बार यहाँ के स्कूल के प्रिंसिपल हैं और बताया जा रहा है कि ये सुबह पाँच या साढ़े पाँच बजे आते थे और यहाँ पर आके उनकी योगा क्लासेस वगैरह भी लगाते थे और ये एक बहुत अच्छी पहल थी। तो उनसे जानना चाहेंगे कि चौदह दिन में किस तरह से जो भी है तो वो रहे हैं। सर थोड़ा सा बताइए जिस तरह से चौदह दिन आप इनके समक्ष रहे हो तो किस तरह से आपने फील किया?
ये जितने भी लोग थे
पाँच लोग कश्मीर से थे जो बियाड़ हमीरपुर से आए थे और लेबर का काम करते हैं। उसके साथ पाँच लोग जो थे ये अमृतसर से आए थे और बॉर्डर पर डिटेन किए गए। और उसके बाद हमारे यहाँ स्कूल में government senior secondary school Sansarpur terrace में क्वारंटाइन सेंटर जो बना है, इसमें इनको रखा गया। इनको किस तरीके से हेल्दी वेल्दी रखा जाए, इसके लिए हमारे यहाँ के जो तहसीलदार साहब हैं अमर राणा जी, उन्होंने हमारे से बात की कि इनको योगा और लाइट एक्सरसाइज करानी है। तो इसके लिए मैं और मेरे एक साथी हैं, लेक्चरर हैं संजीव राणा जी, उनको यहाँ पर लगाया गया, उनके पासेस बनाए गए और सुबह हम साढ़े पाँच बजे यहाँ जाते थे, आ जाते थे और छः बजे से लेकर के आठ बजे तक इनका योगा और लाइट एक्सरसाइज कराते थे और उसके बाद इनको ब्रेकफास्ट के लिए छोड़ते थे। सभी लोग बहुत ही बढ़िया हैं और इन्होंने हमारा भी भरपूर साथ दिया है और बढ़िया दिनचर्या इनकी रही है। इसके लिए मैं बढ़िया इंतजाम के लिए अमर राणा जी और यहाँ जो लोकल पुलिस लगी हुई है इनका भी बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा, जो समय समय पर इन्होंने हमारा मार्गदर्शन किया है और इन लोगों की सेवा की है। धन्यवाद।
ठीक है, ये थे यहाँ के स्कूल के प्रिंसिपल जिन्होंने अपनी व्यवस्था के बारे में बताया कि किस तरह से चौदह दिन के बीच इन सभी को एक अच्छे वातावरण में रखा गया है ताकि किसी भी तरह का समस्या का सामना इन्हें करना ना पड़े। और ये बहुत ही एक अच्छी पहल है। एक बार हम बाहर जा रहे हैं तो वहाँ पर बताते हैं कि जो व्यक्ति हैं शायद, ठीक है सर चले गए हैं?
मैसेज आया उसका? नहीं नहीं अभी लगी है।
ठीक है, ठीक, आज आज एक मिनट।
पास का मैसेज आ गया उसका?
तो लाइव तस्वीरें आपके सामने हैं। ठीक है, एक एक बार गाड़ी की तरफ, गाड़ी की तरफ, ठीक है, ठीक। तो आइए अब हम यहाँ के जो तहसीलदार हैं अमन ठाकुर जी, तो जिस तरह से सरकार के दिशा निर्देश के द्वारा आज इन्हें घर पर भेजा जा रहा है तो उसके प्रति हम इनसे बात करते हैं जी किस तरह से इन्हें आगे भेजा जाएगा और कितने दिन के लिए इन्हें होम quarantine में रखा जाएगा, उसके प्रति हम अब इनसे थोड़ी सी बात करते हैं।
मोबाइल नंबर भी होगा उसका।
सर एक मिनट, लाइव पे है।
बताएँ।
हम जानना चाहते हैं कि जिस तरह से सरकार और इन्हें अब जिस तरह से चौदह दिन के लिए।